दोस्तों, इस बार बजट में आपने देखा होगा एमएसएमई के तहत Mudra Loan की राशि 10 लाख रुपया से बढ़ा के 20 लाख रुपया कर दिया गया है। तो अगर आप बिजनेस करना चाहते हैं और आप लोन खोज रहे हैं तो Mudra Loan के तरफ आप बढ़ सकते हैं, आप Mudra Loan ले सकते हैं सरकार की तरफ से। तो सबसे पहले आप सभी को ये न्यूज़ जानना चाहिए। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आज तक का ये न्यूज़ है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बजट 2024 है, सरकार ने खोला खजाना, pm Mudra Loan की लिमिट दोगुना कर दिया गया, अब मिलेगा 20 लाख रुपए। पहले मिलता था 10 लाख रुपए, लेकिन अब मिलेगा 20 लाख रुपए। तो इस लोन के बारे में हम जान लेते हैं कि कौन-कौन इस लोन को ले सकता है, इस लोन को लेने के लिए क्या-क्या Eligibility Criteria वगैरह है। तो एक बार हम एसबीआई के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। तो यहाँ पर देखेंगे कुछ-कुछ चीज़ें हैं जो आपको जानना चाहिए। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि Pradhan Mantri Mudra Yojana माननीय प्रधानमंत्री द्वारा 8 अप्रैल 2015 को इसको लागू किया गया था। इस योजना के तहत 20 लाख रुपए की राशि अब दिया जाएगा। पहले 10 लाख रुपया दिया जाता था, लेकिन अब 20 लाख रुपए दिया जाएगा। इस योजना के तहत बहुत सारे बैंक शामिल हैं, जैसे एसबीआई है, पंजाब नेशनल बैंक है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, इंडियन बैंक है। इस तरह के बहुत सारे बैंक हैं जो आपको Mudra Loan प्रोवाइड करता है। अब यहाँ नीचे आते हैं तो इस योजना में क्या-क्या है ये जान लीजिए। तो इस योजना के तहत आपको तीन तरह के ऑफर दिए जाते हैं। पचास हज़ार से रुपये तक आपको अगर लोन मिलेगा तो ये लोन आपका Shishu लोन के अंतर्गत आएगा। इसके बाद पचास हज़ार से लेकर के पाँच लाख रुपए तक का लोन अगर आपको मिलता है तो ये लोन Kishore लोन कहा जाएगा। अगर पाँच लाख एक रुपया से लेकर के दस लाख रुपए तक के बीच का अगर लोन अगर आपको मिलता है तो ये Tarun लोन कहा जाएगा। लेकिन अब ये जो दस लाख रुपया है इसके जगह पर अब आपको बीस लाख रुपए मिलेगा। इसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं तो मार्जिन की अगर हम बात करते हैं तो अगर आप पचास हज़ार रुपये की राशि लेते हैं यानी Shishu लोन लेते हैं तो मार्जिन आपको कुछ भी यहाँ पर देना नहीं पड़ेगा, कुछ भी मार्जिन आपको नहीं लगेगा। इसके बाद पचास हज़ार एक रुपये से लेकर के दस लाख रुपए तक का अगर आप लोन लेते हैं तो बीस परसेंट का यहाँ पर मार्जिन आपको देना होगा। तो अब ये जो दस लाख यहाँ पर है सभी जगह आप लोग बीस लाख कर लीजिएगा, क्योंकि अब बीस लाख रुपए का राशि आपको मिलेगा। अब थोड़ा सा नीचे आते हैं, इस लोन का अवधि क्या है, चुकाने का समय क्या है। तो लोन का टर्म है पाँच लाख से कम अगर आप लोन लेते हैं तो इसका अवधि है मिनिमम छः महीना और अधिकतम आपका है पाँच वर्ष। पाँच वर्ष के अंदर में आपको ये लोन चुकाना होगा।
अगर पाँच लाख से ज़्यादा और दस लाख से कम तो यहाँ दस के जगह बीस कर लीजिएगा। बीस लाख से कम अगर लोन लेते हैं तो इसका अवधि बारह माह रहेगा मिनिमम और अधिकतम रहेगा सेवन ईयर, यानी सात साल रहेगा अधिकतम ईयर। इसके बाद नीचे आते हैं, इसका प्रोसेसिंग फ़ी क्या है। जब आप इस लोन को लेते हैं तो इसका प्रोसेसिंग फ़ी क्या है, तो प्रोसेसिंग फ़ी में शिशु और किशोर ये दोनों के तहत अगर आप लोन लेते हैं तो यहाँ पर कुछ भी आपको प्रोसेसिंग फ़ी नहीं देना होगा। इसके बाद तरुण के लिए अगर आप लोन लेते हैं तो तरुण में आपको 0.50 परसेंट आपको यहाँ पर प्रोसेसिंग चार्ज लगेगा। बस इतना ही आपको इसमें देखना है। तो आप इस लोन को लेने के लिए पात्र हैं, आसानी से इस लोन को आप ले सकते हैं।